नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में AlamnagarStation से आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो भेजा है गौरव जी ने हमको आलमनगर से। यहाँ पर आप देख सकते हैं AlamnagarStation जो है उसका नया फुट ओवर ब्रिज आपको दिख रहा होगा, सामने एक नंबर प्लेटफॉर्म, और इधर AlamnagarStation की नई बिल्डिंग तैयार की जा रही है, क्योंकि आलमनगर से ट्रांसपोर्ट नगर होते हुए आपको पता है फिर उतरेटिया की दिशा में आने वाले समय में लगभग 20 जोड़ी रेलगाड़ियाँ भेजी जाएंगी। और ये जो रास्ता आप देख रहे हैं ये बुद्धेश्वर की तरफ जाता है, बाएं हाथ पर सड़क और दाहिने हाथ पे फिर टिकैत राय के तालाब, आप उधर राजाजीपुरम साइड जा सकते हैं। तो यहाँ पर नई बिल्डिंग AlamnagarStation की बन रही है। ये उत्तर रेलवे में हमारे आता है, Lucknow डिवीज़न में। और आने वाले समय में AlamnagarStation को सैटेलाइट स्टेशन के तौर पर विकसित किया जा रहा है, जहाँ पर अभी दो ट्रैक्स, दो नए ट्रैक्स और डाले जाएंगे और कुल प्लेटफॉर्म्स की संख्या 3 से बढ़कर हो जाएगी 5। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। यहाँ पर सामने जो आप ये मिट्टी देख रहे हैं, इधर रेल बेड तैयार हो रहा है और उसके बाद रेल बेड तैयार करके यहाँ पर दो ट्रैक्स अभी और डाले जाएंगे, जहाँ पर सामने वो मैडम जा रही हैं और ये इधर आप ट्रक देख रहे हैं खड़ा हुआ, तो यहाँ से दो ट्रैक्स और डाले जाएंगे। ये जो मैडम जा रही हैं देखिए स्कूटी लेकर के, सामने एक नया पुल आपको दिख रहा होगा दूर पे, पैदल पुल, इसी दिशा में दो ट्रैक्स और पड़ेंगे। और जो दाहिने हाथ पे बिल्डिंग है, पुरानी बिल्डिंग AlamnagarStation की, वो एज इट इज़ रहेगी। उसके ठीक बगल से फिर दो ट्रैक यहाँ पर निकाले जाएंगे, गौरव बता रहे थे, और उनको आगे कनेक्ट किया जाएगा दोनों ही तरफ। एक तरफ तो दिल्ली वाली मेन लाइन में हो जाएगा कनेक्ट, इधर से जो दो ट्रैक्स जाएंगे, ये जो नया पैदल पुल आप देख रहे हैं, और जो एक नंबर प्लेटफॉर्म की दिशा से मालगाड़ी जा रही है, फिर वो 3 नंबर प्लेटफॉर्म हो जाएगा। और काफ़ी कंस्ट्रक्शन का सामान यहाँ पर ढेर है। नई बिल्डिंग यहाँ पर सामने की दिशा में बनेगी और ये मालगाड़ी निकल रही है यहाँ से, एक नंबर का प्लेटफॉर्म है ये फ़िलहाल अभी AlamnagarStation का, जहाँ से आपको भी हम और करीब से दिखाएंगे। तो ये जो बाउंड्री आ रही है आप देख रहे हैं, प्लेटफॉर्म नंबर 3 हो जाएगा फिर वो, और ये प्लेटफॉर्म नंबर 2 हो जाएगा। अभी ये पूरा प्लेटफॉर्म नंबर 1 है और मालगाड़ी के पीछे 2 प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर 2 ट्रैक्स सामने की दिशा से आएंगे, बरेली की दिशा हो जाएगी इधर। तो यहाँ पर 3 प्लेटफॉर्म थे, एक नंबर का प्लेटफॉर्म ये है मौजूदा AlamnagarStation का, और इधर जो चारबाग की तरफ ये ट्रेन जा रही हैं, तो यहीं से आगे फिर दाहिने हाथ पर जो ट्रांसपोर्ट नगर स्टेशन डेवलप हो रहा है वहाँ पर ट्रैक्स चले जाएंगे, डबल लाइन वो बन रही है, कार्य चल रहा है उस पर। और उतरेटिया जंक्शन से ट्रांसपोर्ट नगर तक सीआरएस भी हो चुका है इंस्पेक्शन, आपको हमने पूर्व में दिखाया था। ये देखिए एक नंबर का प्लेटफॉर्म है और ये पैदल पुल यहाँ से आपको साफ दिख रहा होगा।
दो और तीन नंबर प्लेटफॉर्म इसके पीछे हैं और एक नंबर प्लेटफॉर्म फ़िलहाल ये है, लेकिन ये प्लेटफॉर्म तीन हो जाएगा। दो नंबर प्लेटफॉर्म दाहिने हाथ पे आएगा और एक प्लेटफॉर्म नंबर वन जो है जहाँ पैदल पुल उतर रहा है, पीछे सफ़ेद नई बिल्डिंग स्टेशन की जो बनाई जा रही है, जिसके अंदर फिर पैनल रूम, कंट्रोल रूम सारा हो जाएगा। वो नई बिल्डिंग सामने आपको दिख रही है ब्रिज के नीचे से, फुट ओवर ब्रिज के AlamnagarStation की। दो ट्रैक यहाँ पर ठीक इसके बगल में पैदल पुल के नीचे से डाले जाएंगे, जो कि आगे मेन लाइन में मिला दिए जाएंगे। पॉइंट बना करके वहाँ पर कार्य होगा जब नॉन इंटरलॉकिंग होगी और ट्रांसपोर्ट नगर से आने वाली लाइंस भी यहाँ पर जब कनेक्ट होंगी तो मेगा ब्लॉक लिया जाएगा, नॉन इंटरलॉकिंग होगी, उस टाइम पर ये सारे कार्य होंगे। फिलहाल ये एक नंबर प्लेटफॉर्म है जिससे ये देखिए गुड्स ट्रेन हमारी पास हो रही है और पैदल पुल यहाँ पर जो नया ये बना है आपको समझ में आ रहा होगा, अभी इस पर पेंट वगैरह होना बाकी है, इसको आगे उतारा गया है। तो ये एक बहुत अच्छी रेलवे की योजना है। चारबाग जो Lucknow का मुख्य स्टेशन है उसका लोड कम करने के लिए हमारे एनआर का और एनईआर साइड का भी कुछ ट्रेन्स जैसे गोमती नगर हो रहा है भविष्य में शिफ्ट की जाएंगी। बीस जोड़ी रेलगाड़ियाँ आलमनगर उनका ठहराव होगा। यहाँ से आपको जितने भी लोग ओल्ड सिटी में रहने वाले हैं, बुद्धेश्वर, यहाँ से आपको ओला उबर जितनी भी ऑटो सर्विसेज हैं सब मिल जाएंगी बाहर, तो आप यहाँ से उतर के जा सकते हैं। उसके बाद अगला ट्रांसपोर्ट नगर स्टेशन हो जाएगा, वहाँ पर उतर के आप मेट्रो स्टेशन है पास में एक डेढ़ किलोमीटर आप ऑटो करके आइए। मेट्रो से आप कहीं भी जा सकते हैं Lucknow के अंदर। मुख्य जितने भी पॉइंट्स हैं, ये दो और तीन नंबर सामने आपको दिख रहा है अभी प्लेटफॉर्म फ़िलहाल। तो वो फिर चार और पाँच प्लेटफॉर्म नंबर संख्या हो जाएगी उसकी, टोटल पाँच प्लेटफॉर्म हो जाएंगे आलमनगर में। तो ये AlamnagarStation से आपको हम एक अपडेट दे रहे हैं, इस दिशा से आपको हम कार्य दिखा रहे हैं। सामने सफ़ेद बिल्डिंग, नई बिल्डिंग तैयार हो गई जहाँ पर ये पैदल पुल उतर रहा है और दो ट्रैक्स यहाँ पर डाले जाएंगे जिसका कार्य जो है आजकल चल रहा है फ़िलहाल, क्योंकि ट्रांसपोर्ट नगर से जो लाइन्स आ रही हैं उनका काम भी चल रहा है डबलिंग का और इलेक्ट्रिफिकेशन का साथ साथ। तो उसके बाद आलमनगर बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेशन हो जाएगा, सैटेलाइट स्टेशन। लगभग बीस जोड़ी रेलगाड़ियों का ठहराव यहाँ पर फिर दिया जाएगा, जो कि यहाँ से फिर ना जा चारबाग नहीं जाएंगी ट्रेन्स और ट्रांसपोर्ट नगर होके आगे उतरेटिया से वाराणसी की दिशा में और रायबरेली की दिशा में चली जाएंगी। तो दो ट्रैक्स यहाँ पर अभी और डाले जाने हैं। जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर टोटल भी तीन प्लेटफॉर्म्स नज़र आ रहे होंगे। पुराने ये आपका जो स्टेशन जैसा हुआ करता था अभी, उसी प्रकार से आप देख सकते हैं। दो तीन नंबर सामने प्लेटफॉर्म आपको दिख रहा है, एक नंबर प्लेटफॉर्म ये हो गया। शेल्टर वगैरह का कार्य भी अभी यहाँ पर होगा और दो पैदल पुल हो जाएंगे, एक नया पुल इधर है और एक आगे की दिशा में बाद में पैदल पुल जो कंस्ट्रक्शन जिसका हो चुका है पुराना, और वो भी एक्सटेंड किया जा रहा है आगे, उसमें भी एक्सटेंशन किया जा रहा है ताकि पांच प्लेटफॉर्म पर फिर आने जाने के लिए यात्रियों को जो है सुविधा हो जाएगी। और अभी यहाँ पर ट्रैक डालने का काम शुरू नहीं हुआ है तो उसकी तैयारी चल रही है। तो ये सारे कार्य यहाँ पर होंगे। ये यहीं से लाइंस आएंगी सामने से और फिर इधर ये ट्रैक्स चले जाएंगे चारबाग की दिशा में और ट्रांसपोर्ट नगर की दिशा में, जहाँ पर ये अभी ट्रक खड़ा हुआ है। तो यहाँ पर दो ट्रैक्स और डाले जाएंगे। तो ये आलमनगर से एक अपडेट थी छोटी सी, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी।